नमस्कार दोस्तों, seeta ki madhur rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो आज की हमारी रेसिपी है khaman dhokala, वो भी गुजराती डिश है और बहुत ही टेस्टी बनाएंगे। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। khaman dhokala बनाने के लिए दोस्तों हम दो चम्मच बड़े चम्मच हम लेंगे पीसी हुई चीनी और उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और डाल करके हम मिक्स करेंगे। और ये देखिए हम एक बड़ा नींबू ले करके काट करके हम इसका जूस निकाल लिए और छान करके डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। तो देखिए इसमें हम डालेंगे अभी एक चम्मच हल्दी डाल करके मिक्स करेंगे। अभी डालने का वजह है दोस्तों कि जो हमारा ढोकले में रेड कलर आता है वो नहीं आएगा। और पानी डाल करके हम अच्छे से घोल तैयार करेंगे। तो देखिए अच्छे से जब घोल तैयार हो गया तो हम इसी स्टेज पर डालेंगे बेसन। ये चने का बेसन है दोस्तों, इसको छान करके हम ले लिए हैं और ढोकला बनाने के लिए स्मूथ बैटर तैयार करना होगा। और हम डालेंगे अभी दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल, इसमें कोई खुशबू नहीं है ना सादा है। तो देखिए अभी हम एक लेंगे मोल्ड, और या तो आपके पास टोप वगैरह है, थाली है, उसमें भी आप बना सकते हैं। तो देखिए अभी थोड़ा सा हम आटा डाल करके हम कोटिंग कर लेंगे, ऑयल लगा ग्रीस करके। तो अभी हम इनो लेंगे, इनो पूरा एक पैकेट हम छोटा पैकेट है डाल दिए हैं और उसके ऊपर हम डालेंगे पानी एक्टिव होने के लिए। और देखिए मोल्ड में हम डाल देंगे अभी। इधर देखिए कढ़ाई में पानी रख दिए थे और रिंग डाल करके हम बैटर को डाल देंगे पकने के लिए 25 से 30 मिनट। और चटनी बनाने के लिए हम सब सामान ले लिए हैं। तो देखिए पिसी हुई चीनी, नींबू का जूस, हरी मिर्च, कड़े पत्ता, जीरा और मोरी। तो चलिए अभी हम देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि हमारा ढोकला, khaman dhokala बन के तैयार हुआ कि नहीं। तो चलिए अभी हम दिखाते हैं। तो ये देखिए पक के तैयार हो गया। तो हम गैस से नीचे उतार लेते हैं और चटनी तैयार करते हैं। तो देखिए कढ़ाई में तेल डाल दिए और सरसों चटकने लगा तो हम जीरा डाल देंगे। ये भी तड़कने लगेगा तो हम अभी कड़े पत्ता डालेंगे। तो देखिए और हरी मिर्च ये देखिए हींग थोड़ा सा डालेंगे, डाल करके इसमें हम डालेंगे पानी। तो पीसी हुई चीनी अभी हम डाल देंगे और नींबू का जूस, नींबू का जूस डाल करके और अभी हम पानी डाल देंगे। अभी हम एक चम्मच नमक डाल देंगे, पकने देंगे। तो देखिए इधर ठंडा हो गया है khaman dhokla, तो हम थोड़ा सा साइड साइड से चाकू घुमा देते हैं क्योंकि ऐसे ही ढीला हो गया। एक प्लेट लेंगे और पलट देते हैं। तो देखिए अभी हम निकाल लिए। तो चाकू से हम ले करके लाइन खींच लेंगे। तो देखिए चारों तरफ से हम स्क्वायर में काट लेंगे क्योंकि इसमें चटनी जब जाएगी तो टेस्ट अच्छा लगेगा। और ये देखिए एक पीस उठा करके दिखा रहे हैं कितना सॉफ्ट khaman dhokla बनके तैयार हुआ है और बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही सॉफ्ट है। तो चलिए इस पर हम चटनी अभी डाल देते हैं, साइड साइड से डाल देते हैं। khaman dhokla बहुत ही टेस्टी है और ये देखिए दिखने में कितना सुंदर लग रहा है हमारा khaman dhokla बन के तैयार हुआ है। और अभी चलिए हम दिखाते हैं कि कितना सॉफ्ट है। तो ऊपर से धनिया की पत्ती हम डाल करके गार्निश कर देंगे। तो देखिए ढोकला एकदम टेस्टी सुपर बन के तैयार हो गया है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पे जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.